अगर आप लोग भी 3rd semester मैकेनिकल ब्रांच के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को कंपेयर करके अब की बार एग्जाम में क्या-क्या क्वेश्चन पूछेगा वही कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन आप सभी को बताने वाले हैं। तो अगर आप लोग अभी तक कुछ भी पढ़ाई नहीं किए हैं तो आप लोग basic mechanical engineering में जो हम क्वेश्चन बताएंगे अगर आप लोग उसको पढ़ लेते हैं तो आप लोग बिल्कुल पास हो जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं पिछले बार कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे और आखिर अब की बार कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके सेमेस्टर एग्जाम में।
तो इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप सभी लोग आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास जाते रहे। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो आप सभी को बता देते हैं कि diploma classes यानी आप सभी का अपना youtube channel है और यहाँ पे जितने भी सेमेस्टर है, सेमेस्टर 1 से लेकर के 6 तक जितने भी क्वेश्चन पेपर है सभी को यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाता है।
तो आप लोग से फिर एक बात बोलना चाहेंगे, आप सभी लोग मैकेनिकल ब्रांच 3rd sem का जो व्हाट्सएप ग्रुप होगा उस ग्रुप में इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि जो आपके दोस्त होंगे वो भी इस वीडियो को देख लेंगे तो उनको मालूम चल जाएगा कि पिछले बार कौन-कौन से क्वेश्चन पूछा गया था और अब की बार आखिर कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखिए आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यह प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। और देखिए प्रीवियस ईयर में आप सभी लोगों से पूछा गया है थर्मोडायनेमिक प्रोसेस और थर्मोडायनेमिक साइकिल। तो अब की बार ये नहीं पूछेगा, आ-, आखिर अब की बार क्या पूछेगा चलिए आप सभी को बता देते हैं। इस जो क्वेश्चन नंबर 2 का ए है इसके बदले में आपको पूछ देगा थर्मोडायनेमिक सिस्टम। तो थर्मोडायनेमिक सिस्टम का टाइप क्या क्या होता है, तो एक ओपन टाइप होता है, एक क्लोज टाइप होता है, एक आइसोलेटेड टाइप होता है। आप लोग तीनों को पढ़ लीजिएगा, अब की बार इसको पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा? What is thermodynamic system, explain its type with the help of suitable example, यानी एग्जाम्पल के साथ आप सभी को बताना होगा। तो जो पहला सिलेक्टेड क्वेश्चन है वो है थर्मोडायनेमिक सिस्टम, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन पूछा गया है थर्मोडायनेमिक साइकिल, तो अब की बार आपसे नहीं पूछा जाएगा, अब की बार आपसे पूछा जाएगा थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी। और थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी क्या होता है, तो एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होता है और दूसरा इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है। तो यहाँ पे हम एक ट्रिक बनाए हुए हैं, आखिर आप लोग इसको कैसे याद कर सकते हैं। देखिए जो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होगा ये मास से इंडिपेंडेंट होगा और जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होगा ये मास से डिपेंडेंट होगा। यहाँ पर आई लगा हुआ है यानी मास से यह स्वतंत्र मतलब रहेगा, लेकिन जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होगा वो मास पर निर्भर रहेगा। तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, यहाँ से आपका 4 नंबर का क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जाएगा। अब चलिए आपको बता दें कि क्वेश्चन नंबर 2 में आपसे क्या पूछा जाएगा। देखिए पिछले बार आप सभी लोगों से पूछा गया है write the name of different mode of heat transfer and explain any one them in brief. तो देखिए एक क्वेश्चन हर एक साल पूछे जाते हैं और यह क्वेश्चन रिपीटेटिव है, तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। एक क्वेश्चन आपकी बार भी पूछा जाएगा आपके सेमेस्टर एग्जाम में, ठीक है। उसके नीचे आप लोग से पूछा गया है different, uh, difference between fire tube and water tube boiler. तो देखिए पिछले बार इसका डिफरेंस पूछा गया है, लेकिन अब की बार आप लोग से पूछ दिया जाएगा टू स्ट्रोक इंजन और फोर स्ट्रोक इंजन के डिफरेंस के बारे में, तो आप लोग उसको याद कर लीजिएगा, वो क्वेश्चन आपकी बार आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए पिछले बार ऑटो साइकिल और डीजल साइकिल दोनों को पूछा जा जा चुका है, तो अब की बार बार क्या पूछेगा, अब, अब की बार डल साइकिल पूछेगा। बोलेगा आप लोग डल साइकिल को एक्सप्लेन कीजिए उसके फिगर के साथ, इसके साथ साथ उसका जो फॉर्मूला है उसको भी आप लोग लिखिए। तो डल साइकिल क्या है, ऑटो साइकिल और डीजल साइकिल दोनों का कॉम्बिनेशन है। आप लोग को कुछ आए या ना आए, लेकिन आप सभी को पीवी और टीएस डायग्राम आना चाहिए। अगर आप लोग पीवी और टीएस डायग्राम बना देते हैं और उसका फॉर्मूला लिख देते हैं तो आपको बिल्कुल नंबर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है explain four difference between impulse turbine and reaction turbine. तो ये भी रिपीटेटिव क्वेश्चन है, हर एक साल पूछा जाता है, तो अब की बार भी पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन है with a neat sketch explain and arc welding. तो आर्क वेल्डिंग भी हर एक साल पूछा जाता है, तो अब की बार भी पूछा जाएगा। देखिए आपके एग्जाम में टोटली 20 क्वेश्चन होंगे, यानी 10 आपका क्वेश्चन होगा और 10 उसके आठवां में होगा। तो 20 क्वेश्चन में से 10 क्वेश्चन रिपीटेटिव होते हैं जो हर एक साल पूछे जाते हैं। जैसा कि जो आर्क वेल्डिंग है ये हर एक साल पूछा जाता है कि उसके जो डायग्राम है उसके साथ आप लोग इसको एक्सप्लेन कीजिए, तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है With a neat sketch explain four principal part of lathe machine. तो देखिए लेथ मशीन पूछा गया है तो अब की बार मिलिंग या ड्रिलिंग के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, आप लोग उसको पढ़ लीजिएगा। एक और ये जो क्वेश्चन है यानी क्वेश्चन नंबर सातवां, proof the both the statement of Clausius and Kelvin. मतलब जो थर्मोडायनेमिक का सेकंड लॉ है इसका दोनों स्टेटमेंट रिपीटेटिव है, हर एक साल पूछा जाता है तो अब की बार भी पूछा जाएगा। वैसे आप सभी को बता दें थर्मोडायनेमिक का जो जीरोथ लॉ है, फर्स्ट लॉ है, सेकंड लॉ है, थर्ड लॉ है, आप लोग चारों को पढ़ लीजिएगा। यहाँ से कम से कम आपका पंद्रह नंबर का क्वेश्चन हर एक साल पूछे जाते हैं। जो जीरोथ लॉ है वो क्या बोलता है आप सभी को थोड़ा सा समझा देते हैं। मान लीजिए कोई बॉडी ए है, कोई बॉडी बी है, कोई बॉडी सी है। तो देखिए अगर कोई बॉडी ए है, ए थर्मल इक्विलिब्रियम होगा बॉडी बी से, बॉडी जो बी है ए होगा सी से, तो आप और ए होगा आपका सी से, तो आप लोग बिल्कुल बोल सकते हैं तीनों एक दूसरे में थर्मल इक्विलिब्रियम है। यही है थर्मोडायनेमिक का जीरोथ लॉ, ठीक है। और इस आखिर से कौन सा कॉन्सेप्ट मिलता है तो आप सभी को बता दें, जो टेम्पर जो थर्मामीटर है वो इसका एग्जाम्पल है। तो कभी-कभी उसका एग्जाम्पल भी पूछ देता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में। और जो फर्स्ट लॉ क्या बोलता है कि energy neither be created nor be destroyed, यानी ना ही एनर्जी को डेवलप किया जा सकता है और ना ही एनर्जी को नष्ट किया जा सकता है। ये आपका है थर्मोडायनेमिक का फर्स्ट लॉ। जो आपका सेकंड लॉ है वो क्या है, वो सेकंड लॉ आपको बताता है कि जो आपका हीट है वो हमेशा ट्रांसफ़र होता है हायर से लोअर की ओर। लोअर से हायर की ओर अगर आप लोग ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके लिए किसी डिवाइस का आवश्यकता पड़ेगा। तो यहाँ पे आपसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है पी एम एम वन क्या है और पी एम एम टू क्या है। तो बस आप लोग इतना पढ़ लेते हैं तो आपकी एग्जाम में कम से कम पंद्रह नंबर का आ, मतलब आ ही जाएगा। यहाँ से पंद्रह नंबर क्वेश्चन हर एक साल पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है देखिए, और अगर आपके एग्जाम में कोई न्यूमेरिकल पूछ देता है और आपको न्यूमेरिकल नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना होगा, देखिए ये जो गिवन डाटा है उसको लिख देना होगा, इसके बारे में थोड़ा सा एक फिगर बना देना होगा, उसके बाद उसमें एक या दो लाइन आप लोग लिख देते हैं। उसके बाद भी अगर छः नंबर का क्वेश्चन है तो आपको बिल्कुल उसमें तीन नंबर मिल जाएगा। आप लोग न्यूमेरिकल को देख करके डर जाते हैं, उसको छोड़ देते हैं। आपको छोड़ना नहीं है, न्यूमेरिकल को भी सॉल्व करना है। न्यूमेरिकल को सॉल्व कीजिएगा तो आपको बहुत ज़्यादा नंबर आ जाएगा आपके सेमेस्टर एग्जाम में, ठीक है। तो आप सभी को न्यूमेरिकल से नहीं डरना है, उसको बनाना है। अगला क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बैबकॉक और विलकॉक्स बॉयलर, तो ये भी रिपीटेटिव क्वेश्चन है, हर एक साल पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है ऑटो साइकिल, और पिछले बार डीजल साइकिल था, तो ऑटो और डीजल दोनों को पूछा जा चुका है, तो अब की बार क्या पूछेगा, डल साइकिल पूछेगा। आप लोग डल को पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में अब की बार पूछा ही जाएगा। उसके बाद आपसे पूछा गया है डिफाइन कंडेंसर, ठीक है, आप बोला गया है कि कंडेंसर को डिफाइन कीजिए और differentiate between jet condenser and surface condenser, तो ये भी आपको रिपीटेटिव क्वेश्चन है, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो बस आप लोग देख लीजिए, अगर जितना हम क्वेश्चन बताए हैं आप लोग उतना पढ़ लेते हैं तो आप लोग बिल्कुल पास हो जाएंगे, क्योंकि इसमें कुछ रिपीटेटिव क्वेश्चन भी था और कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन भी था। और एक और आप सभी को बात बता देते हैं, आखिर आप लोग अगला वीडियो कौन से सब्जेक्ट का चाहते हैं उस सब्जेक्ट का नाम इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ताकि आप सभी का एग्जाम में अच्छा स्कोर आप लोग ला सके और आपके एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक।